हेलो दोस्तों, मैं Rakesh Choudhary आपका मैथमेटिक्स टीचर welcome करता हूं Digital tyari के यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि आप देख सकते हैं, हम बात कर रहे हैं RS Aggarwal English Hindi वाली बुक के बारे में। हिंदी वाली बुक में हमारा चैप्टर है रेस, जिसका पार्ट वन हम देख रहे हैं। क्या कह रहा है पार्ट वन देखिए। पार्ट वन हमें कह रहा है 100 मीटर दौड़ में ए इस दूरी को 36 सेकंड में तथा बी 45 सेकंड में तय करता है, तो इस दौड़ में ए बी को कितने मीटर से हराता है। तो देख सकते हैं 100 मीटर की दौड़ है टोटल। ए तय कर रहा है कितने समय में, 36 सेकंड में, और बी उसे तय कर रहा है कितने में, 45 सेकंड में। तो ए और बी सेम 100 मीटर की दौड़ को अलग अलग समय में तय कर रहे हैं, तो इनके द्वारा लिए गए समय का अंतर अगर मैं देखूं तो वो कितना है, तो ये हो जाएगा 9 सेकंड का। ठीक है, तो इस दौड़ में ए बी को कितने मीटर से हराएगा ये हमें देखना है। तो ए बी को कितने मीटर से हराएगा, तो हम ये देख सकते हैं कि बी जो है 45 सेकंड में 100 मीटर दौड़ता है, तो एक सेकंड में कितना दौड़ता है, 100 बटा पैंतालीस। ठीक है, तो 9 सेकंड के लिए कितना डिफरेंस रह जाएगा, 9 सेकंड के लिए हम देख सकते हैं 5 बार गया और ये 20 बार, तो आंसर आ जाएगा 20 मीटर से। तो फर्स्ट ऑप्शन जो है वो हमारा बिल्कुल सही होगा। तो ये था क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेकंड के बारे में। ए 200 मीटर की दौड़ में बी को 35 मीटर अथवा 7 सेकंड से हरा देता है, तो ए कितनी देर में ये दौड़ पूरी करता है। तो मैं देख सकता हूं 35 मीटर या 7 सेकंड दोनों एक ही बात कह रहा है, तो इसका मतलब 7 सेकंड की जो टाइम ड्यूरेशन है उसमें कितना 35 मीटर कवर होता है, ये कह सकते हैं हम। ठीक है, या फिर यूं भी कह सकते हैं कि 35 मीटर जो है वो कवर होता है कितने समय में, टाइम निकालना इसलिए ऐसे लिख लेते हैं, 35 मीटर कवर होता है 7 सेकंड में। एक मीटर कवर होगा कितने समय में, तो एक मीटर कवर होगा आपके सात बटा पैंतीस सेकंड में, जो कि एक बटा पांच आ जाएगा। और दौड़ कितने की है, 200 मीटर की, तो 200 मीटर कवर होगा आपके कितने में, सात बटा पैंतीस गुणा दो सौ। ये गया पांच, ये गया 40 सेकंड में, 40 सेकंड का समय लगेगा। ठीक है, लेकिन ए के लिए पूछ रहा है कितनी समय में ये दौड़ पूरी करेगा, तो बी के लिए समय था ये और वो हरा रहा है 7 सेकंड से, तो इसका मतलब 40 माइनस सात, तैतीस सेकंड का समय जो है वो हमारा सही आंसर होगा, जो कि ऑप्शन है आपका तीसरा। ठीक है, चलिए बात करते हैं नेक्स्ट जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्ड के बारे में। 800 मीटर की दौड़ में ए ने बी को 15 सेकंड से परास्त किया, मतलब हराया। 8 किलोमीटर प्रति घंटा हो तो बी की चाल कितनी है। तो सबसे पहले जो ए की चाल 8 किलोमीटर प्रति घंटा है उसको मीटर प्रति सेकंड में लेकर आ जाते हैं, क्योंकि सेकंड दे रखा और 800 मीटर दे रखा है इसलिए तो मीटर प्रति सेकंड में लाएंगे तो मल्टीप्लाई करवा देते हैं इसको हम किससे, पांच बटा अठारह से।
ये गया चार, ये गया नौ, पांच का चार से बीस बटा नौ मीटर पर सेकंड, ये स्पीड आ रही है किसकी, आपकी ए की। तो इसका मतलब नौ सेकंड में बीस मीटर जाता है। तो ए ने बी को क्या किया, पंद्रह सेकंड से परास्त किया है, ठीक है, आठ सौ मीटर की दौड़ है। तो मैं देख ये सकता हूं कि ए जो है नौ सेकंड में जा रहा है कितना, बीस मीटर, या यूं कह दूं कि बीस मीटर जा रहा है कितने समय में, नौ सेकंड में। तो फिर दौड़ तो 800 मीटर की है, एक मीटर जाएगा ये नौ बटा बीस सेकंड में, और दौड़ जो 800 मीटर की है वो कब पूरी करेगा, तो वो पूरी करेगा ये नौ बटा बीस गुणा आठ सौ, नौ चौक छत्तीस, तीन सौ साठ सेकंड में ए जो है पूरी कर लेगा। अब आपको ये कहा गया है कि ए ने बी को पंद्रह सेकंड से हराया है, पंद्रह सेकंड से हराया है, इसका मतलब समय का डिफरेंस कितने का रहा है, पंद्रह का, ठीक है। तो बी की अगर चाल बतानी है तो बी के लिए चाल जो है, स्पीड जो है वो क्या होगी, हमें पता है डिस्टेंस अपॉन क्या, टाइम। स्पीड का फॉर्मूला ही डिस्टेंस अपॉन टाइम होता है। तो हम यहाँ पर देख लेते हैं किलोमीटर, बी की चाल किलोमीटर पर आवर में आएगी, तो किलोमीटर पर आवर में आएगी तो हम वैल्यू देख सकते हैं। तो हमारे पास टाइम अगर देखें तो 15 सेकंड से हरा रहा है, इसका मतलब बी कितना टाइम ले रहा है, 20 से 15 सेकंड ज्यादा ले रहा है, तो कितना 375 सेकंड्स। डिस्टेंस तो वही है, 800 मीटर की दौड़ है जो, तो इसका मतलब डिस्टेंस आ गया कितना, 800 अपॉन 375। किस में आएगा, मीटर पर सेकंड में, इसको कन्वर्ट कर लेते हैं किलोमीटर पर आवर में, तो मल्टीप्लाई करवा लेते हैं 18 अपॉन 5 से, 25 से इसको कैंसिल कर लेते हैं, तो 25 से ये चला जाएगा आपके 4 8 12, 12 और 3 कितना 15। 25 से इसको कर लेंगे तो ये कितनी टाइम्स हो जाएगा, 25 से पहले तो 3 टाइम्स हो जाएगा 75, फिर ये कितना रह जाएगा आपके पास, या सीधा ऐसे ही कर लेते हैं, अगर देखें 100 में तो 100 में 4 बार आता है, तो 8 में 8 चौक 32 बार आ जाएगा। फिर अगर कैंसिल करें तो 3 से हो रहा है 5 और 3 से हो रहा है 6, तो नीचे आ गया 5 और ये 25, ऊपर आ जाएगा 32 का 6 से तो 6 3 18 और 6 दूनी 12, मतलब ये हो गया 192, 192 अपॉन 25, तो 25 तो दो जगह आ रहे हैं, 2 आना चाहिए, तो यहाँ पर 8 का 5 से करेंगे 40, 7 आएगा, 7 का 5 से करेंगे 35 और फिर 7, ये सेकंड ऑप्शन बिल्कुल सही है, ठीक है। चलिए ये था क्वेश्चन नंबर 3। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 4 के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 4, देखिए क्वेश्चन नंबर 4 आपको कह रहा है कि ए एक किलोमीटर की दूरी दौड़कर 3 मिनट 10 सेकंड में तय करता है, जबकि बी से 3 मिनट 20 सेकंड में तय करता है। तो बताइए <clears throat> ए बी को कितनी दूरी से हराता है। तो 3 मिनट 10 सेकंड और एक है आपके पास तीन मिनट बीस सेकेंड, तो डिफरेंस देख सकता हूं मैं कितने का है इसमें, दस सेकंड का। ठीक है, दस सेकंड से हराया जाता है। तो यहां पर आपको बताना है मीटर में, तो ए बी को कितनी दूरी से हराता है। तो ए जो है एक किलोमीटर मतलब हजार मीटर हो गया, तो ए हजार मीटर की दूरी तय कर सकता है तीन मिनट दस सेकंड। तो तीन मिनट में हम देख सकते हैं छह बारह अठारह एक सौ अस्सी और दस एक सौ नब्बे सेकंड हो गए टोटल। और इसके लिए अगर देखें तो तीन मिनट बीस सेकंड, तो वही छह बारह अठारह एक सौ अस्सी और ये दो सौ सेकंड हो गए टोटल। मतलब हजार मीटर ए तय करता है कितने में, ये तय करता है आपके एक सौ नब्बे सेकंड में और ये करता है दो सौ सेकंड में। तो ए बी को कितनी दूरी से हराएगा, आराम से बता सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो हम देख सकते हैं कि इसके अंदर सीधा हम निकाल लेंगे, डिफरेंस ही आ रहा है हमारे पास। तो देखिए बी जो है दो सौ सेकंड ले रहा है, छह बारह अठारह मतलब साठ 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 और एक सौ अस्सी सेकंड ये और बीस सेकंड ये, तो दो सौ सेकंड ले रहा है। किसके लिए, हजार मीटर की दूरी तय करने के लिए। ठीक है, तो हम यहां पर देख सकते हैं दो सौ सेकंड हजार मीटर, तो एक सेकंड में कितनी दूरी तय होगी, हजार बटा दो सौ, डबल से डबल ये कितना आ गया पांच मीटर। और समय का हम डिफरेंस देख सकते हैं कितना आ रहा है दस सेकंड का, तो दस सेकंड के लिए कितनी दूरी हो जाएगी, पांच इंटू दस मतलब पचास, जो कि हम देख सकते हैं फर्स्ट ऑप्शन आपका बिल्कुल सही। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, ए एक किलोमीटर दौड़ में चार मिनट चौपन सेकंड लेता है, जबकि बी इस दौड़ में पांच मिनट लेता है। आरंभ में ए से बी कितना मीटर आगे खड़ा है कि दौड़ के अंतिम बिंदु पर दोनों साथ साथ पहुंचे। ठीक है, वही बात है, एक किलोमीटर मतलब एक हजार मीटर हो गया। ठीक है, चार मिनट चौपन सेकंड, तो चार मिनट हम कह सकते हैं छह चौक चौबीस, दो सौ चालीस सेकंड और चौपन अगर हम देखें तो ये हो जाएगा टू नाइन्टी फोर सेकंड्स ए के लिए। और बी इस दौड़ में पांच मिनट लेता है, तो पांच मिनट में हम देख सकते हैं तीन सौ सेकंड। ए बी से कितना मीटर आगे खड़ा है, वही बात होगी, ए बी को कितने से हराता है। तो हम यहाँ पर ये देख सकते हैं कि 300 सेकंड में बी जो, अच्छा इनका डिफरेंस कितना है छह सेकंड का, बस यही काम में लेना है। तो बी जो है 300 सेकंड में तय करता है हजार मीटर, तो एक सेकंड में तय करेगा हजार बटा तीन सौ।
तो छह सेकंड के लिए कितना होगा, छह से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, डबल से डबल गया, ये गया, दस इंटू दो कितना, बीस मीटर आगे खड़ा होगा, ये कह सकते हैं ए जो है बी से, या फिर ए बी को बीस मीटर से हराता है, ये भी कह सकते हैं। तो एक तरह से ये क्वेश्चन पिछले वाले क्वेश्चन की तरह ही है। चलिए क्वेश्चन नंबर देखते हैं सिक्स क्या कह रहा है। एक किलोमीटर की दौड़ में ए बी को सौ मीटर से हराता है तथा बी सी को 150 मीटर से हराता है, तो इसी दौड़ में ए सी को कितने मीटर से हराएगा। एक किलोमीटर की दौड़ मतलब हजार मीटर की दौड़ हो गई। ए बी को हरा रहा है सौ मीटर से, तो इसका मतलब ए जो है हजार मीटर पर है तो बी सौ मीटर पीछे मतलब नौ सौ मीटर पर है, और बी सी को हरा रहा है 150 मीटर से, तो इसका मतलब बी अगर हजार मीटर पर है तो सी 150 पीछे मतलब किस पर, 850 पर। ठीक है, लेकिन क्वेश्चन ये नहीं है, क्वेश्चन तो आपको ये कह रहा है कि ए जो है वो सी को कितने से हरा देगा, तो ए सी को कितने से हरा देगा उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो देखिएगा, तो हम ये देख सकते हैं कि बी जब 900 मीटर दौड़ता है, ठीक है, उस समय सी कहां पर होता है, क्योंकि आपको फर्क दे रखा है किसका, ए और बी का, और फर्क दे रखा है आपको किसका, यहाँ पर बी और सी का। चलिए, तो बी जब 1000 मीटर है तो सी 850 है, तो बी अगर एक मीटर दौड़ेगा तो सी के लिए अगर हम देखें कितना दौड़ेगा, तो ये अगर बी एक मीटर में है तो सी होगा 850 बटा 1000। लेकिन बी अगर 900 मीटर होगा तो सी कितना होगा, तो वो हम देख सकते हैं मल्टीप्लाई बाई 900। कुछ कैंसिल हो रहा है, बिल्कुल 3 0 से 3 0 कैंसिल हो जाएंगे। 85 का कर लेते हैं 9 से, तो कितना हो जाएगा, 8 का 9 से बहत्तर सात सौ बीस और 9 का 5 से 45, तो ये 720 और 45 जोड़ लेते हैं जो कि आ रहा है 4 और 2 6, तो ये 7 6 और 5 765 मीटर। तो इसका मतलब जब ए 1000 मीटर पर है तो बी 900 पर है, तो सी किस पर है, 765 मीटर पर। तो इसका मतलब ए ने तो रेस कंप्लीट कर ली और सी अभी भी 765 मीटर पर ही है, तो कितने से हरा रहा है हम इसको देख सकते हैं, ये हरा रहा है 235 मीटर से, मतलब कौन सा ऑप्शन, सेकंड ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल सही है। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन। 100 मीटर की दौड़ में ए बी को 10 मीटर से तथा सी को 13 मीटर से हरा सकता है, तो 180 मीटर की दौड़ में बी सी को कितने मीटर से हराएगा। इसका मतलब ए जो है 100 मीटर पर है, उस समय बी कितना है 10 मीटर से हार रहा है, मतलब 90 मीटर पर है। वैसे ही ए जब 100 मीटर पर है तो सी भी हार रहा है 13 मीटर से, तो 100 अगर ए 100 मीटर पर है तो सी किस पर है, 87 मीटर पर। ठीक है, तो अगर मैं यहां से देखूं बी और सी के बारे में बात हो रही है तो बी अपॉन सी निकालें तो क्या आ जाएगा, जो आपको दे रखा है ये बी अपॉन ए कर लीजिए और ए अपॉन सी कर लीजिए, ए से ए कट रहा है तो बी और सी आ रहा है, तो वैल्यू रख लेते हैं बी और ए की कितनी है, 90 और 100।
ए और सी की कितनी है, 100 और 87। कैंसिल हो रहा है ये, इसको भी कर लेते हैं। तीन से गया तीन बार, तीन से ये चला जाएगा, तीन से गया दो बार छः, फिर सत्ताईस, तो ये नौ आ गया, ठीक है यहाँ तक। तो इसका मतलब बी जब तीस मीटर जाता है तो सी उनतीस मीटर ही जाता है, लेकिन दौड़ तो 180 मीटर की है। तो हम कह सकते हैं कि बी सी को कितने से हराएगा, तो बी अगर 30 मीटर जाता है तो सी जाता है उनतीस मीटर, तो बी एक मीटर जाएगा तो सी जाएगा उनतीस बटा तीस। और बी जा कितना रहा है, दौड़ पूरी कर रहा है मतलब 180 मीटर, तो 180 मीटर जाएगा तो सी कितना जाएगा, इतना, ये आ गया छह बार। 29 का छह से कर लेते हैं, नौ का छह से कर लिया कितना, ये हो गया आपके चौपन, फिर पाँच छह का दो से बारह, बारह और पाँच कितना सत्रह, वन सेवेंटी फोर मीटर। तो जब बी 180 मीटर पर पहुंचा होगा तो सी 174 पर ही पहुंचेगा। तो कितने से हरा रहा है, बी जो है सी को 6 मीटर से हरा रहा है। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट के बारे में। 200 मीटर की दौड़ को ए तथा बी 22 और 25 सेकंड में पूरा कर लेते हैं। दौड़ 200 मीटर की है, ए लेता है 22 सेकंड, बी लेता है 25 सेकंड, तो इसका मतलब ए हार रहा है 3 सेकंड से, ठीक है। जब ए दौड़ के अंतिम छोर पर पहुंचेगा तो बी उससे कितनी दूरी पर होगा। दौड़ है 200 मीटर की, इस 200 मीटर की दौड़ को ए पूरा कर रहा है 22 सेकंड में, जबकि इसी 200 मीटर की दौड़ को बी पूरा कर रहा है 25 सेकंड में। तो इसका मतलब ए हार रहा है इससे, सॉरी ए तो जीतेगा, बी हार रहा है इससे कितने से, 3 सेकंड से, क्योंकि 3 सेकंड का ज्यादा समय ले रहा है। तो मैं देख सकता हूं कि 25 सेकंड में दौड़ पूरी करता है 200 मीटर की, तो एक सेकंड में पूरी करेगा 200 बटा पच्चीस की। लेकिन अगर 3 सेकंड की बात करें तो उस, उस समय कितना डिफरेंस रहेगा, तो 25 से ये गए आपके कितना 8 बार 8 16 24 मीटर का डिफरेंस रहेगा, जो कि फर्स्ट ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही है। तो ये था क्वेश्चन नंबर 8। बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 9 से हमारे नेक्स्ट पार्ट में। तब तक चैनल को लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.
Please like, share, subscribe digital tyari.